Kushinagar के पटहरवा थाने के फाजिल नगर कस्बे में बाइक सवार बदमाशों ने सराफा व्यवसायी को गोली मारकर मौत के घाट उतार दिया। बाइक सवार दो बदमाश उनसे जेवरात छीनने लगे। दोनों ने प्रतिरोध किया तो एक बदमाश ने बेटे अभिषेक को गोली मार दी, जबकि पिता की हालत गंभीर है। इसके बाद बदमाश मौके से फरार हो गए हैं। सुनिए इस मामले पर पुलिस ने क्या जानकारी दी है।
ये फाजिल नगर कस्बे में व्यापारी अपने दुकान बंद करके अपने घर पे आया था, वहाँ चाय पी रहा था और उसके पिताजी घर में थे। जब दो बाइक सवार चार लोग आए, उन्होंने आवाज़ दिया उसको, बाउंड्री के बाहर से आवाज़ दिया और उसके बाद बुलाया। जब वो बा, बाहर की तरफ उनके थोड़ा नज़दीक आया तो उन लोगों ने फायर किया उस पर, जिसमें जो अभिषेक लड़का है उसको गोली लगी वो और मौके पे ही उसकी मृत्यु हो गई और जो उसके पिता हैं वो घायल हो गए। उनको हॉस्पिटल लाया गया है। पिता की हालत सीरियस है तो उनको अभी हायर सेंटर रेफर किया गया है। इसमें ये अभी जो बाउंड्री वाला है घर का, उसके बाहर से ही फायर किया गया था और वो फायर करके दो बाइक सवार नहर की तरफ से, बताया जा रहा है कि नहर की तरफ से वो लोग फरार हो गए थे। इसी में हमारे चार थानों की फोर्स लगाई गई है, टीमें बनाई जा रही हैं। इसमें क्राइम ब्रांच की स्वाट टीमें और चार थानों की फोर्स लगाई जा रही है। तत्काल इसका जो भी इसमें शामिल है उनके खिलाफ विधिक कार्रवाई तत्काल सुनिश्चित की जाएगी। जल्द से जल्द इसमें कार्रवाई करके उनको कानूनी शिकंजे में लिया जाएगा।
तो वहीं इस वारदात ने सियासी रंग ले लिया है। congress party ने सड़क पर आर पार की लड़ाई की बात कही है।
देखिए, मामला काफ़ी दुखद है और पीड़ित के प्रति मेरी संवेदना है, लेकिन जिस तरह अपराध चरम सीमा पर है, लूट हत्या तेजी के साथ बढ़ रही है और पुलिस मौन बनी पड़ी हुई है, कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश की सरकार का आईना प्रस्तुत के रूप में सामने प्रत्यक्ष रूप से दिखाई दे रहा है। अगर चौबीस घंटे के अंदर अगर इस घटना का खुलासा नहीं हुआ तो सड़क पर आर पार की लड़ाई कांग्रेस लड़ेगी और तब तक लड़ेगी जब तक इस घटना का खुलासा नहीं हो जाता।
इस मामले पर स्थानीय bjp विधायक ने इसे पहली घटना करार देते हुए ये कहा।
यह प्रशासन के लिए चुनौती है। रात को साढ़े सात बजे जबकि सूर्यास्त हुए एक घंटा हुआ था और दरवाजे पर, व्यापारी के दरवाजे पर हत्या कर दी गई, ये प्रशासन के लिए चुनौती है। और इसीलिए मैंने प्रशासन को साफ तौर से कह दिया है कि इस चुनौती को आप गंभीरता से स्वीकार करेंगे और चौबीस घंटे का इसको वर्कआउट करेंगे। इसके अलावा कुछ है और इसके बारे में तत्काल कुछ नहीं कर सकते हैं। हम मौका उनको चौबीस घंटे का दे दिए हैं।
और भ्रष्टाचार को खत्म करेंगे, लेकिन इस तरह से व्यापारियों की हत्या हो रही है, इस पर क्या कहेंगे?
व्यापारियों की हत्या तो ये कोई ये लगातार हो रही है, ऐसी बात तो नहीं है। फाजिलनगर के पहली घटना है, फाजिलनगर बाजार में पहली घटना, इसका पहले घटना ये घटना नहीं हुई है।
खैर, अब देखना होगा कि पुलिस कब तक बदमाशों को गिरफ्तार कर पाती है। S P N nine news के लिए Kushinagar से गुड्डू निषाद की रिपोर्ट।